वेलकम टो सहिताज कुकरी क्लासिस आज आप और हम मिलकर बनाएंगे कलकत्ता की जाल मुरी और मुंबई की भेल मुरी आज हम जाल मुरी और भेल मुरी बनाएंगे ये अलग लग जगे में अलग लग तरह की मिलती है इसे मुरी मुर्मुरे और पॉफ्ट राइस भी कहते हैं हम 4 कप मूरी लेंगे अब हम इसे भून लेंगे कडाई गरम हो चुकी है अब हम इसमें 2 बड़े चम्मज सरसो का तेल डालेंगे और इसे अच्छे से गरम करेंगे 10 से 12 कड़ी पत्ते डालेंगे और इसे हम कुछ सेकेंड के लिए चलाएंगे अब हम 4 कप मूरी डालकर लो फ्लेम पर इसे भूनेंगे इसे हमें चलाते वे भूनना है अब हम एट करेंगे आदा छोटा चमज हल्दी पाउडर एक छोटी चमज लाल मिच्ची पाउडर आदा छोटी चमज चाट मसाला इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे यदि आपको चाई के साथ ऐसी खानी है तो आप इस टाइम नमक एड़ कर सकते हो जाल मूरी बहुत ही टेस्टी बनती है जब भी आपका इवनिंग में मन करता है तो आप इसे बना कर खा सकते हैं यह बहुत ही लाइट होती है इसे भूनतेवे 6 मिनट हो गए है अब हम इसे तोड़कर चेक करेंगे कि यह क्रिस्पी हुई है या नहीं अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे रूम टेंपरेचर पर आने के बाद हम इसे एर टाइट कंटेनर में भर कर रख देंगे हम तीन पापर लेंगे इसे हम बीच से काट लेंगे अब हम तबे पर सेख कर इसे पापर कॉन बनाएंगे पापड कोन पर लगाने के लिए हम spicy गी बनाएंगे, एक पाउल में दो बड़े चमच हम melted गी लेंगे, आदा चोटा चमच लाल मिर्ची पाउडर, आदा चोटा चमच भूनावा जीरा, इसे हम ब्रश की साइता से अच्छे से मिक्स करेंगे, तवा गरम हो चुका है, आदा पापड रखकर हम कपड़े से दबा दबा कर पापड को सेकेंगे, पापड को हमें medium flame पर ही सेकना है, पापड को हम दूसी तरफ से भी सेकेंगे, हम पापड के दोनों कोनों को पकड़ करके इस तरह से पापड कोन बनाएंगे, एक मिनट तक पकड़ कर रखेंगे तो पाप पहले बना के नहीं रखना है नहीं तो यह सोगी हो जाएंगे सभी पापन कॉर्ण को हमें इस तरह से रेडी करना है हम एक बावल में चार कप भुनीवी मूडी लेंगे अब हम एड़ करेंगे आधा कप अंकुरित चने आप दाल मोट भी एड़ कर सकते हैं अंकुरित चने से बहुत ही टेस्टी लगती है जाल मुडी आधा कप नमकीन मुफली के दाने आधा कप भुजिया आधा कप बारी कटवा प्यार दो बड़े चम्मच बारी कटवा नारियल दो हरिमिच बारी कटवी दो बड़े चम्मच बारी कटवा धनिया आधा कप बारी कटवा खीरा दो बड़े चम्मच अचार का तेल हमें मसाले के साथ डालना है अचार के तेल के साथ जालमुडी बहुत ही टेस्टी लगती है इसे हम अब अच्छी से मिक्स करेंगे बड़ों को और बच्चों को सब भी को ये पसंद आएगी हमने इसमें बुजिया नमकीन मुफली के दाने और अचार का तेल डाला है आप टेस्ट करके नमक एड़ कर सकते हैं अब हम इसे सर्फ करेंगे पापर कौन को हम ग्लास के उपर रखेंगे और कौन के अंदर हम जालमुडी डाल कर सर्फ करेंगे ये सभी बच्चों और बड़ों को पसंद आएगी उपर आप थोड़ा सा धनिया डालेंगे और इसे आप तुरंती सर्फ करेंगे अब हम बनाएंगे बेल मुडी हमने मुडी को भून कर रेडी कर लिया है हम बेल मुडी को एक साथ नहीं बनाएंगे ये सूगी हो जाएगी हम थोड़ी थोड़ी करके बनाएंगे हम एक पाउल में एक कप भुनीवी मूडी लेंगे दो बड़े चम्मच कटेवे प्याज दो बड़े चम्मच कटेवे टमाटर एक बड़ा चम्मच उबलावा और कटावा आलू थोड़ी सी हरिमेच दो बड़े चम्मच कटावा खीरा एक बड़ा चम्मच कटावा धनिया एक बड़ा चम्मच हरी चटनी एक बड़ा चम्मच मीठी चटनी अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे दो बड़े चम्मच नमकीन मुफली के दाने दो बड़े चमच खट्टी मीटी नमकीन आप कोई भी नमकीन ले सकते हैं पपड़ी भी ले सकते हैं थोड़ा सा निम्भू का जूस अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे दोनों चटनियों में नमक है इसलिए हमने नमक एड़ नहीं किया है आप टेस्ट करके देख सकते हैं येदी आपको ज़रत है तो आप थोड़ा सा एड़ कर सकते हैं एक प्लेट में हम इसे तुरंट सर्फ करेंगे नहीं तो ये सोगी हो को हो जाएगी अब हम गारनिश करेंगे जिरो साइक भुजिया से ये दो बड़े चमझ डालेंगे हम कट्वा दनिया करेंगे अनार के दानेंश से भी हम गारनिश करेंगे उसे यदि आपको मेरी रेस्पी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक के बटन पर क्लिक करें थेंक्स पूर वाचिंग मैं वीडियो